Hello guys, welcome back to my channel NIK GAMING. तो आज हम बात करने वाले हैं CLOSE RANGE FIGHT की। भाई मैं जो मतलब ड्रिल्स बताऊंगा और जो चीज़ें बताऊंगा, अगर आपने एक मतलब ठीक से प्रैक्टिस कर लिया तो आपका CLOSE RANGE बहुत ही गलत लेवल पे इम्प्रूव हो जाएगा। इम्प्रूव होगा ये गारंटी है भाई, क्योंकि ये मैंने भी किया और बहुत सारे बंदे मेरे को इंस्टा पे मैसेज कर रहे थे कि भाई CLOSE RANGE आपका हिप फायर स्ट्रॉन्ग है वगैरह वगैरह। तो मैं अब आप लोगों को बताता हूँ कि मैंने कैसे किया, क्या-क्या ड्रिल्स किए, कितनी मेहनत की। वही आप लोग करेंगे तो आपको भी मतलब मस्त हो जाएगा CLOSE RANGE। तो जानने के लिए देखते रहिए वीडियो को।
Without you.
तो CLOSE RANGE में आपको क्या करना चाहिए भाई, बहुत सारे बंदे एक ही गलती करते हैं, हमेशा एडीएस खोल लेते हैं। भाई नहीं खोलना है स्कोप, बिल्कुल नहीं खोलना है। स्कोप की जगह पे आपको हिप फायर से मारना है। इस वजह से आपका मूवमेंट बहुत ही तेज़ होगा और जिस वजह से मतलब सामने वाले बंदे को पता भी नहीं चलेगा वो कब मर गया। तो इसी वजह से आपको हिप फायर से ज़्यादा से ज़्यादा मारने का ट्राई करना है, नहीं तो CLOSE RANGE में तो आप होगोगे ही। और बहुत बंदे कहते हैं कि ऐसा वैसा, भाई बिल्कुल नहीं। एडीएस खोला तो हेडशॉट पड़ता है, बट वो सामने वाला इतना तेज़ मूवमेंट दे के आपको मार सकता है आराम से। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं हम आ गए ट्रेनिंग ग्राउंड में। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं ज़्यादातर हेडशॉट का प्रैक्टिस करता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो सामने लाइन है, ये पहले पीछे वाली लाइन पे आपको खड़ा रहना है, ये सामने वाली लाइन पे मारना है। मतलब ये हेडशॉट के रेंज पे रहता है, मिड रेंज के लिए थोड़ा सा। तो इससे आपका मतलब हेडशॉट बहुत ही मस्त हो जाएगा। तो आप ये प्रैक्टिस कीजिए। अगर समझिए ये मैं मार्क कर रहा हूँ, बंदा अगर यहाँ पे, तो आपको मतलब उसको कैसे टेक डाउन करना है रश करके। तो बहुत सारे बंदे क्या गलती करते हैं, क्रॉसहेयर नीचे रख के चलते हैं। क्रॉसहेयर हमेशा मतलब जहाँ से वो बंदा निकल सकता है ना वहाँ पे रखिए। ये देखिए मेरे को बस एडीएस खोल के मारना है, बट बहुत सारे बंदे क्या करते हैं, क्रॉसहेयर अपना नीचे रखते हैं। यहाँ पे मैं वो भी दिखा देता हूँ। पहले ये देखिए क्रॉसहेयर ऊपर रखने का बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा, मतलब कहीं से भी बंदा निकले फ्लिक करके आप आराम से मार सकते हो। और बहुत सारे बंदे क्या करते हैं, ये देखिए क्रॉसहेयर नीचे रख के भागते हैं। मेरे को मालूम है कुछ कुछ बंदों का एम बहुत अच्छा रहता है तो वो फ्लिक करके आराम से मार सकते हैं, बट उनको बहुत परेशानी होगा। अगर सामने कोई अच्छा बंदा आ जाएगा तो वो आपको आराम से टेक डाउन कर सकता है। इसलिए आपको हमेशा क्रॉसहेयर ऊपर रखना है जहाँ से बंदा निकल सकता है वहाँ पे। तो गाइस ट्रेनिंग ग्राउंड में तो आपको ये जगह पता ही होगी जहाँ पे अपन स्पॉन होते हैं। यहाँ पे आप मतलब एमिंग का बहुत सही से प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पे जिगल दे के मारने का ट्राई कीजिए वो सेंटर में, क्योंकि उससे आपका एम बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव होगा। तो मतलब आपके ज़्यादातर हेड ही पड़ेंगे। अलग अलग मोमेंट दे के मारने का ट्राई कीजिए।
तो गाइज़ आपको ये सामने दिख रहा होगा, ये यहाँ से जो मतलब वो प्लेट ऊपर आती है, आपको मतलब ऐसे पुश करते करते उसको मारने का ट्राई करना है, क्योंकि वो बहुत फास्ट आती है, बहुत फास्ट नीचे जाती है। तो इससे आपका एम बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं भी वही ट्राई कर रहा हूँ, प्री फायर दे दे के थोड़ा बहुत, तो इससे आपका एम बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव होगा। यहाँ पे आप एक और प्रैक्टिस कर सकते हैं एम शिफ्टिंग और फ्लिक की। मतलब आप जा रहे हैं, ये देखो खिड़की से बंदा आया मार दिया, खिड़की में बंदा आया मार दिया। आपको जो पहला टारगेट दिखे उसको मारना है एडीएस खोल के, मतलब इससे आपका एम बहुत ही फास्ट इम्प्रूव होगा। मतलब खिड़की से आपके लिए कोई ज़्यादातर बंदे पीक ही नहीं लेंगे, तो इस वजह से आप ये भी प्रैक्टिस कीजिए, इससे भी आपका एम बहुत ही अच्छा हो जाएगा और आपका क्रॉसहेयर मतलब ख़तरनाक ही हो जाएगा, क्योंकि वो सीधा हेड पे ही खुलेगा। आपको यहाँ पे एक और चीज़ कर सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे रश मारते मारते मतलब खिड़की से कोई बंदा निकलेगा ऐसा सोच के वहाँ पे मारना है। मतलब अगर वो प्लेट वहाँ पे आया तो आपको उसको गिराना ही गिराना है, ऐसा दिमाग में रख के चलना है। और आपको वो क्रॉसहेयर से गिराना है, ना कि एडीएस खोल के। पहले इसमें एडीएस खोल के खेलना था, इसमें क्रॉसहेयर से मारना है। तो ये दोनों में डिफरेंस है। आप ये कम से कम दिन में पंद्रह बीस मिनट तो किया ही कीजिए, तो इससे आपका एम बहुत अच्छा हो जाएगा और मतलब बहुत ज़्यादा बंदों को मार सकोगे। तो यहाँ पे हम कंपाउंड में आ चुके हैं। ज़्यादातर बंदे क्या करते हैं, ये देखिए यहाँ पे आप ऐसे ओपन में खड़े रह के जिगल दे दें, उससे अच्छा आप मैं अभी जो कर रहा हूँ वो कर सकते हैं, डैमेज दे के अंदर आ जाओ या फिर पिक करके दो चार गोलियाँ मारो अंदर आ जाओ। ज़्यादातर बंदे सीधा खिड़की पे खड़े रह के जिगल देते हैं फुल, भाई उससे बहुत जल्दी आप मर सकते हो, क्योंकि मतलब सामने वाले का एम अच्छा होगा तो आपको आराम से टेक डाउन कर देगा। तो यहाँ पे आप देखिए, अगर यहाँ पे बंदा टीपीपी ले रहा है तो आपको रश कैसे करना है, यहाँ से आपको जाना है, जिगल देते हुए फायर करना है, मतलब वो सामने आती है जिगल देते हुए फायर करना है, ना कि एडीएस खोल के, क्योंकि बहुत सारे बंदे यही गलती करते हैं और मर जाते हैं। तो आपको मैं थोड़ा दिखा रहा हूँ मेरे कंट्रोल में, यहाँ पे बहुत सारे बंदे मतलब उस दोनों फायर का बटन ऊपर रखते हैं, लेकिन मैं एक राइट साइड में रखता हूँ जिससे मतलब मैं उससे मूवमेंट भी दे सकूँ। इसे टिप के लीजिए या कुछ भी कह लीजिए, बट मेरे को ऐसा फील हुआ है जब से मैंने ये किया है तो मेरा हेडशॉट परसेंटेज थोड़ा बढ़ गया है। इससे मतलब हेडशॉट बहुत ही जल्दी पड़ता है। तो आप भी ये ट्राई कर सकते हैं। थोड़े दिन आपको मतलब परेशानी होगा, एक आध महीना बाद में आप प्रैक्टिस कर लोगे तो आपका भी Close Range इंप्रूव हो जाएगा बहुत खतरनाक लेवल पे। बहुत बहुत सारे बंदे क्या करते हैं, ओपन में ड्रॉप शॉट देते हैं, मतलब सामने वाले के पास कवर है तो ड्रॉप शॉट क्यों देना है भाई, वो कवर में जाके फिर से आके आपको आराम से मार सकता है। और आपको ड्रॉप शॉट कैसा देना चाहिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं देख के दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे आप फायर कर रहे हैं, गन अचानक से चेंज करके फिर लेटिए, इससे मतलब सामने वाले को पता भी नहीं चलता और आप लेट के उसको आराम से मार सकते हो।
बहुत लोगों की प्रॉब्लम है, उनको जंप शॉट ठीक से नहीं आता। ये अगर समझिए यहाँ पे बंदा है तो आपको कैसे मारना है, जाना है जंप एंड फायर करते हुए अपना मोबाइल टिल्ट कीजिए, या फिर आपने आप अगर फिंगर से करते होगे तो वो कीजिए। मैं तो ज़्यादातर मतलब जायरो यूज़ करता हूँ तो मैं मोबाइल ही टिल्ट करता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मतलब जंप शॉट बहुत ही अच्छा हो जाएगा अगर आप ये हर रोज़ ट्रेनिंग ग्राउंड में करोगे तो। कम से कम पंद्रह बीस मिनट कीजिए ये सब चीज़ें, आपका मतलब बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हो जाएगा। तो अभी चलते हैं हम अपने लास्ट टिप की तरफ, मतलब टिप के लिए कह लीजिए या कुछ भी कह लीजिए, बट है ना आपको क्या करना है, एम असिस्ट बंद करके टीडीएम खेलिए। अगर आप क्लासिक प्लेयर है तो एम असिस्ट बंद करके टीडीएम खेलिए, इससे आपका भाई एम गॉड लेवल हो जाएगा। क्योंकि मैंने ये खुद ट्राई किया है, दो महीने मैंने एम, एम असिस्ट बंद करके रखा, बाद में दो तीन दिन के लिए चालू किया, भाई क्या ही इम्प्रूवमेंट हुआ। इसलिए आप ये ट्राई कर सकते हैं, आप एम असिस्ट बंद कीजिए, खेल के देखिए, आपको दो तीन दिन बहुत मतलब अजीब लगेगा, बट बाद में अगर आपको इसकी आदत हो गई भाई, मतलब ख़तरनाक लेवल पे आप मारने लग जाओगे। तो ये मैंने जो कहा है ये चीज़ें आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। अगर आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए होगा तो मेरे को कमेंट सेक्शन या फिर इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।